Hello friends, Study Hacks with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा explain the following terms like nested loops, with statement and else statement. ये सब कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जिनका हम मोस्टली यूज़ करते रहते हैं। बट हैं कि कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो आपको सिलेबस में गिवन नहीं है, बट हाँ आपको एक्स्ट्रा में ये टॉपिक्स करने हैं। क्यों? क्योंकि ये स्टेटमेंट्स आते रहती हैं और ये स्टेटमेंट मोस्टली कंपलसरी में आ जाते हैं जिन्हें हमें करना ही होता है। अगर करेंगे नहीं तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, कोई चॉइस भी नहीं है करने का, राइट। तो हमें ये कुछ इसमें अंदर मुश्किल बात नहीं है, तो इन टॉपिक्स को हम जरा से डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं नेस्टेड लूप। नेस्टेड लूप सबसे फर्स्ट टॉपिक क्या है? नेस्टेड लूप। सबसे पहले बात, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से भी पहले इसका नेम पे फोकस कीजिए। नेम क्या है इसका? नेस्टेड लूप, राइट, यही नेम है। तो नेस्टेड का मीनिंग क्या होता है? नेस्टेड, नेस्टेड का मीनिंग होता है एक के अंदर एक होना, लाइक वन इन अनदर या अनदर इन वन, कुछ भी आप बोल सकते हैं कि एक के अंदर कुछ अनदर थिंग, कुछ भी हो सकता है। और कुछ क्या है यहाँ पर? लूप, यानी कि एक लूप के अंदर जब हम किसी अनदर लूप को यूज़ करते हैं, कोई भी लूप हो सकता है, फॉर लूप के अंदर वाइल लूप हो सकता है, वाइल के अंदर फॉर लूप हो सकता है, हो सकता है do while loop के अंदर do until loop लगा हुआ हो, है ना। तो कुछ भी लूप हो सकता है, बट वो नेस्टेड है, यानी एक लूप के अंदर जब हम किसी अनदर लूप को यूज़ करते हैं तो उसे हम नेस्टेड लूप बोलते हैं। समझ में आया? Loop construct can be nested और embedded with one another. Loop जिसको हम कंस्ट्रक्ट इस तरीके से करते हैं कि वो एक के अंदर एक, यानी कि एक के अंदर कोई दूसरा इंसर्टेड है, ये जिसको हम नेस्टेड बोलते हैं, नेस्टेड है and embedded with one another, और एक के साथ दूसरा मिलकर काम करता है। अगर एक काम कर रहा है तो उसका वर्किंग जो है वो सेकंड पे डिपेंड करेगा, सेकंड की वर्किंग फर्स्ट पे डिपेंड करेगी, क्योंकि वो दोनों नेस्टेड है और एम्बेडेड है, एक साथ काम कर रहे हैं। The inner must loop be completed embedded with the outer loop. Inner loop का कंप्लीट होना ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक इनर लूप अपना फंक्शनिंग कंप्लीट नहीं करेगा वो उस लूप से बाहर नहीं आएगा, उस लूप से बाहर नहीं आएगा तो आउटर लूप के पास कंट्रोल कैसे जाएगा, राइट। तो सबसे पहले फॉर्मेट क्या रहेगा इसको एग्जीक्यूट होने का, सबसे पहले हम इंट वाली स्टेटमेंट्स लिखते हैं जो मेन स्टेटमेंट्स होती हैं मेन मेथड की। उसके बाद, उसके बाद आप लूप लगाएंगे। लूप कौन सा लगेगा? सबसे पहले लगेगा आउटर लूप, आउटर लूप के अंदर लगेगा इनर लूप, ठीक है। और एग्जीक्यूट कैसे होगा? सबसे पहले इनर लूप एग्जीक्यूट होगा, फिर आउटर लूप एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद कोई फर्दर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी। तो there should be no overlapping, overlap नहीं कर सकता। ये नहीं है कि फर्स्ट वाले ने यानी कि आउटर लूप ने इनर लूप को ओवरलैप कर दिया, नहीं, पहले इनर लूप एग्जीक्यूट होगा फिर जाके आउटर लूप एग्जीक्यूट होगा। अब एग्जाम्पल देखते हैं इसका कैसे काम करता है ये nested loop. Loop to print pattern. अब आपके पास एक पैटर्न गिवन होगा, उस पैटर्न से रिलेटेड आपको क्या करना है, कोड लिखना है, और कोड भी कैसे लिखना है, नेस्टेड लूप का यूज़ करके। ये देखिए, ये है आपका पैटर्न, ये आपको जो पैटर्न गिवन है पैटर्न में क्या है, सबसे फर्स्ट कितना स्टार है, फर्स्ट रो में वन, फिर नेक्स्ट में टू, फिर नेक्स्ट में थ्री, फिर नेक्स्ट में फोर। इस तरह से यानी कि पैटर्न क्या है, इंक्रीज हो रहा है। जोन से नंबर की रो है उसी नंबर का पैटर्न प्रिंट होगा। फर्स्ट रो में वन स्टार, सेकेंड रो में टू स्टार, थर्ड रो में थ्री स्टार, फोर्थ रो में फोर स्टार, ऐसे फिफ्थ रो में फाइव स्टार, सिक्स रो में six star and so on, multiple row, nth row में एनथ स्टार। इस तरह से हमें आपको कुछ पैटर्न प्रिंट करना है। इसके लिए करेंगे क्या, लॉजिक लगाएंगे। लॉजिक में क्या, सबसे पहले हमने फॉर लूप का यूज़ करना है, काउंटर बनाना है। काउंटर हमने ले लिया एक्स, एक्स की स्टार्टिंग एंड एंडिंग वैल्यू क्या है, वन से लेकर फोर तक ये चलेगा, वन से लेकर फोर तक चलेगा। यानी कि जो ये हम आउटर लूप लगा रहे हैं, जो लूप पहले आता है वो आउटर लूप होता है। तो आउटर लूप जो हम लगा रहे हैं वो काम क्या कर रहा है, यहाँ पर रो कंटेन कर रहा है। कितनी नंबर ऑफ रोज बनेगी, चार बनेगी। यानी कि जो आपका एक्स वाला काउंटर है वो कहाँ से लेकर कहाँ तक चलेगा, वन से लेकर फोर तक चलेगा। फिर आता है इनर लूप। इनर लूप में क्या किया, काउंटर एक और बनाना पड़ेगा। तो हमने काउंटर बनाया कैसे, फोर वाई के नाम से, और वाई की वैल्यू क्या है कि वन से लेकर एक्स तक चलेगा। कहाँ तक चलेगा, वन से लेकर एक्स तक। देखिए सबसे पहले एक्स की वैल्यू यहाँ पर एक्स वाले में क्या होगी, वन, वाई की वैल्यू वन, यानी कि अब जो लूप है वो वन से लेकर सिर्फ वन तक ही चलेगा, यानी फर्स्ट प्रिंट हो गया। अब नेक्स्ट टाइम एक्स की वैल्यू जो है वो इंक्रीज होगी। अब नेक्स्ट टाइम क्या होगा, एक्स की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है, टू हो जाएगी। अब लूप कहाँ तक चलेगा, वन से लेकर टू तक, यानी वन टू। फिर नेक्स्ट टाइम पे एक्स की वैल्यू थ्री हो जाएगी। नेक्स्ट टाइम कहाँ तक लूप चलेगा, वन से लेकर थ्री तक, तो वन टू थ्री। फिर नेक्स्ट टाइम क्या होगी, फोर वैल्यू हो जाएगी, वन से लेकर फोर तक लूप चलेगा, one two three four, four loop हो गई। अब आपने करना क्या है, प्रिंट करवाना है। लूप तो चला रहे हैं आप, लेकिन लूप को चलाने के बाद आप करना क्या चाहते हैं, क्या टास्क है आपका लूप चलाने के बाद? टास्क है कि आपको ये स्टार प्रिंट करवाना है। इसके बाद हमने सेमी कॉलन क्यों लगाया, because successive stars is place in next previous, ताकि इससे नेक्स्ट वाला जो है वो इसके बाद ही आए, नीचे ना जाए। इस तरह से प्रिंट हो, नेक्स्ट लाइन में ना जाए, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट वाई करके हमने वाई लूप को क्लोज कर दिया, प्रिंट करने के बाद नेक्स्ट करके एक्स को क्लोज कर दिया। फिर आते हैं यहाँ पर विद स्टेटमेंट। विद स्टेटमेंट का किस लिए यूज किया जाता है? With statement is not a loop, ये किसी टाइप का कोई लूप नहीं है, स्टेटमेंट है, but it can be useful as loop, लेकिन इसका अगर हम चाहें तो लूप की तरह यूज कर सकते हैं। In fact many of the times ये लूप की तरह ही दिखता है। You can use the with statement to execute using a particular object. जब आप चाहते हैं कि आप किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पर कोई लूप लगाएं, उसके लिए आप विद स्टेटमेंट का यूज़ कीजिए, ठीक है, ऑब्जेक्ट पे काम करने के लिए। क्या सिंटेक्स रहेगा इसका? सबसे पहले विद कीवर्ड लगाएंगे, फिर स्टेटमेंट, उसके बाद ऑब्जेक्ट बताएंगे कौन से ऑब्जेक्ट पर आप विद लगाना चाहते हैं, फिर स्टेटमेंट्स, आप कौन से स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, एंड फिर लास्ट में आ जाएगा एंड विद, यानी विद जो आपने स्टार्ट किया उसको एंड कर। ठीक है, आपको सिंपली दिख भी कैसे रहा है, लाइक जैसे हम डू लूप का यूज़ करते हैं, सबसे पहले डू लगाते हैं, फिर यहाँ पर कंडीशन, Do while के बाद, do while के बाद कंडीशन, फिर स्टेटमेंट एंड then and. इसी तरह से दिख रहा है, इसलिए वो कह रहा है कि look sometimes it's look like a loop. Example देखिए, एग्जाम्पल में क्या है, here is an example of showing how to put with the work. यहाँ पर एक एग्जाम्पल है जिसको आपको ये देखकर जिससे पता लगेगा कि विद स्टेटमेंट के साथ कैसे काम करते हैं। And here we can text box, यहाँ पर ऑब्जेक्ट के नाम से हमारे पास कोई टेक्स्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स वन, और उसके सर्वर प्रॉपर्टीज हमें सेट करनी है विद स्टेटमेंट का यूज़ करके, ठीक है। तो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे काम कर रहा है, ऑब्जेक्ट क्या है, टेक्स्ट बॉक्स वन। तो विद हमने लगाया विद स्टेटमेंट, उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स वन लगाया, उसकी प्रॉपर्टीज़ को सेट करना है तो हमने बता दिया हाइट कितनी होनी चाहिए वन थाउजेंड, विड्थ कितनी होनी चाहिए थ्री थाउजेंड, एंड टेक्स्ट क्या विजिबल होना चाहिए इस टेक्स्ट बॉक्स में, welcome to VB, and last में एंड विद करता है यहाँ पर। फिर आता है एग्जिट स्टेटमेंट। एग्जिट स्टेटमेंट किस तरह से काम करती है, exit statements allow you to exit from a loop even a procedure, ठीक है। किसी प्रोसीजर से आपको इमीडिएटली बाहर आना है, किसी लूप से आपको इमीडिएटली बाहर आना है, आप चाहते हैं कि आप आगे प्रोसीड ही नहीं करना चाहते, तो उस पॉइंट पर जाकर आप एग्जिट हो जाते हैं, ठीक है। इसलिए हम वहाँ पर एग्जिट कीवर्ड का यूज़ करेंगे। अगर ये कंडीशन हो गई तो ठीक है, नहीं तो यहीं पे एग्जिट कर देना, आगे लूप से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। कैसे होगा, the exit statements allow you to exit. Exit statement आपको अलो करता है कि आप एग्जिट कर सकते हैं किसी भी लूप से या किसी प्रोसीजर से। It is used with the loop as exit to. इसका हमने बहुत जगह यूज़ भी किया, रियल है कि हमने इसको बहुत जगह पर यूज़ किया, like exit do, do loop से एग्जिट करने के लिए, एग्जिट फॉर, फॉर लूप से एग्जिट करने के लिए, विद प्रोसीजर से एग्जिट करने के लिए हमने एंड विद का यूज़ किया है, एग्जिट सब का हमने यूज़ किया सब प्रोसीजर से एंड करने के लिए, एग्जिट फंक्शन का यूज़ किया है फंक्शन से एग्जिट करने के लिए। तो हर जगह से एग्जिट करने के लिए हम इन्हीं कीवर्ड्स का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल देखिए इसका, फॉर लूप चल रहा है यहाँ पर, फॉर लूप एक्स की वैल्यू वन से लेकर ट्वेंटी तक रन करेगी, वाई की वैल्यू वन से लेकर एक्स तक। अगर तो कंडीशन यहाँ पर क्या है कि वाई का मोड, वाई मोड थ्री अगर जीरो के इक्वल आ जाता है, then वाई से भी एग्जिट कर जाओ, सॉरी फॉर लूप से एग्जिट कर जाओ, चाहे वो एक्स हो या वाई हो, एंड if फिर next Y and next X. तो स्टूडेंट्स यही था हमारा आज का टॉपिक। आज हमने डिस्कस किया मल्टीपल स्टेटमेंट्स को, जिसके अंदर हमने with statement, exit statement and nested loop को डिस्कस किया है। I hope ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी डाउट आता है then आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए then like share subscribe करना, कमेंट करना ना भूलें। आपने सब्सक्राइब कर दिया तो अपने फैमिली में अपने फ्रेंड से सब्सक्राइब करवा सकते हैं। Thanks for watching my video.
हमारे channel Study Hacks with MAHAK को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।